नमस्कार, मेरा नाम Dr. Srikant Mohta है। मैं Gastroenterology डिपार्टमेंट में Consultant हूँ Narayana Multispecialty Hospital Jaipur में। मैंने अपनी पढ़ाई एम्स नई दिल्ली से की है और उसके बाद मैं अभी नारायणा में काम कर रहा हूँ। आज हम बात करेंगे एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम की, वो है कब्जियत या Constipation. आज अगर Constipation देखा जाए तो राजस्थान में बहुत ज़्यादा है और भारत में भी बहुत ज़्यादा है। तो आज हम बात करेंगे कि वो क्या होता है। कई लोगों को कब्ज़ से मतलब समझ में गलत आता है, तो क्या होता है वो, ये मैं बताऊंगा आपको। वो किन कारणों से होता है, कब आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए और आपके क्या-क्या टेस्ट होने ज़रूरी हैं, ये सब मैं आज आपसे बात करूंगा। तो कब्ज़ क्या होता है? कब्ज़ होता है जब आपको लैट्रिन या स्टूल में सख्त लैट्रिन हो, या फिर आपको लैट्रिन के लिए बहुत ज़ोर लगाना पड़ रहा हो, या फिर आपको दो या तीन दिन के अंतराल पे लैट्रिन हो, ना कि रोज़ या एक या दो दिन पे। तीन दिन से कम ज़्यादा में अगर लैट्रिन आपकी एक बार होती है तो उसको कब्ज़ बोलते हैं। कुछ लोगों को ये भ्रम होता है कि मैं तीन से चार बार रोज़ जाता हूँ बट मुझे खुल के लैट्रिन नहीं होता, उसको मैं कब्ज़ नहीं बोलता हूँ और हम लोग कब्ज़ नहीं बोलते हैं। तो इसलिए ज़रूरी है आपको समझना कि कब्ज़ क्या है। अब मैं बताऊँगा कब्ज़ के कारण क्या-क्या होते हैं। तो कब्ज़ के कारण होते हैं कुछ मेडिकल बीमारियाँ, जैसे थायराइड की प्रॉब्लम, sugar, इनमें कब्ज़ होता है। कुछ दवाइयाँ हैं जैसे ब्लड प्रेशर की कुछ दवाइयाँ हैं, antibiotics हैं, इनसे कब्ज़ हो जाता है। खाने पीने के प्रॉब्लम से भी कब्ज़ होता है, जैसे कि पानी कम पीने से, fiber कम खाने से, और कब्ज़ और भी रीज़न से होता है, मगर बीस प्रतिशत लोगों में कब्ज़ का कारण हमें नहीं पता चलता है, भले ही सारे टेस्ट कर लें। उनमें क्या होता है, हम मानते हैं कि आंत थोड़ी कमज़ोर हो गई है और ये चीज़ उम्र के साथ ज़्यादा होती है। तो कब्ज़ के और लक्षण भी होते हैं, सिर्फ लैट्रिन नहीं, लोगों को पेट में दर्द भी शुरू हो जाता है। बट वो सब प्रॉब्लम के अलावा आपको डॉक्टर को कब दिखाना चाहिए, ये मैं आपसे बात करना चाहता हूँ, क्योंकि कई लोगों को कब्ज़ पाँच या सात साल, दस साल से हो रहा है, उनके लिए नॉर्मल चूरन या नॉर्मल सिरप से वो ठीक रहते हैं। बट आपको डॉक्टर को कब दिखाना है, वो है जब आपका वज़न कम कर हो रहा हो, या पचास साल की उम्र के बाद आपको अचानक से कब्ज़ियत हो, या एक या डेढ़ महीने के अंदर कब्ज़ियत हो, तब वो हो सकता है कोई बड़ी बीमारी का संकेत है। या तो फिर आपके पास sugar या थायराइड की रिपोर्ट है जो कि ठीक नहीं है, तो उनकी दवाइयों से भी आपकी कब्ज़ ठीक हो जाएगी। फिर आपको या तो भूख कम लगने लग गई हो, और आखिरी में अगर आपके मल द्वार या स्टूल में खून आने लगे, इन सब लक्षणों में आपको गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट से मिलने की ज़रूरत है।
तो अगर आप हमारे पास आएंगे तो हम लोग के यहाँ क्या टेस्ट होंगे आपके, ये अगर आपको पहले से पता हो शायद आप आराम से आएँ। तो कुछ ब्लड टेस्ट होंगे, जैसे मैंने बताया sugar, थायराइड इनके लिए। मगर एक टेस्ट है, अगर आपका वज़न कम हो रहा होगा या खून कम हो रहा होगा तो एक टेस्ट है सिग्मोइडोस्कोपी या कोलोनोस्कोपी। इससे हम आपके बड़ी आंत को एक कैमरा जैसे पाइप से पूरी तरह देख सकते हैं। इससे हम पता कर सकते हैं कि कोई बड़ी बीमारी अंदर तो नहीं है, जैसे कि कैंसर या कोई अल्सर जिससे खून जा रहा है। ये भ्रम है लोगों में कि ये बहुत ही बड़ा टेस्ट है और इसमें दर्द होता है। तो मैं आपको बता दूं, आज की मशीनों में इनमें दर्द नहीं होता है। तो ये टेस्ट अगर आपको डॉक्टर बताएं कोई कारण से तो आप करवा सकते हैं। तो अब हम बात करेंगे कि कब्ज़ को ठीक कैसे किया जाता है। तो कब्ज़ को ठीक करने के लिए आपको कुछ अपने जनरल प्रैक्टिस या रोज़ रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कुछ चेंजेस करने की ज़रूरत है, जिनको ज़्यादा समय से पानी ज़्यादा पीना है। ठंड के समय में कम से कम दो से तीन लीटर कम से कम, और गर्मियों में तो चार लीटर से पाँच लीटर पानी आपको पीना है। इससे आपकी लैट्रिन सख्त नहीं होगी। आपको fiber ज़्यादा लेने हैं, तो भाई fiber किस में ज़्यादा है? रोज़ एक टाइम सलाद खाने की कोशिश करें। अगर सलाद नहीं खा पा रहे तो कुछ चीज़ें मैं बता रहा हूँ जिनमें fiber ज़्यादा होता है उनको रेगुलर में लें। सेब हो गया, केला हो गया, राजमा, छोले, बादाम, मूंगफली, इनमें fiber ज़्यादा होता है, तो इनको आप रेगुलर में लें तो आपको कब्ज़ियत की प्रॉब्लम थोड़ी कम होगी। कुछ और भ्रम है जो मैं बताना चाहता हूँ, जो लोग रेगुलर प्रैक्टिस में लेते हैं और उनका कब्ज़ इसी से और बढ़ते जाता है, तो वो चीज़ें नहीं करनी है आपको। जैसे कि जब आपको स्टूल का प्रेशर बनता है, आपको उसको रोकना बिल्कुल नहीं है, वेट नहीं करना है, आपको तुरंत कोशिश करने जाना है। अगर आपको प्रेशर ठीक से नहीं बन रहा तो कब कोशिश करना है? खाने के 10 से 15 मिनट बाद आपकी आंतें अच्छे से चलती है, तो उस समय कोशिश करें आप, उस समय लैट्रिन होने की संभावना ज़्यादा अच्छी तरह होती है, तो नाश्ता के 10 से 15 मिनट बाद करें ये कोशिश। फिर एक बार अगर आप बाथरूम में बैठे हैं, 10 से 15 मिनट कोशिश करें। यदि आपको ज़्यादा जोर लगाना पड़ रहा है या ठीक से नहीं हुआ तो आप वापस आ जाएं। आधा घंटा एक घंटा बाथरूम में नहीं लगाएं, उससे आपकी आंतें और कमज़ोर होती है। और जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आजकल हो गई है वो है कि अंदर मोबाइल फ़ोन या पेपर ले जाना, ये आप नहीं करें, इससे डिस्ट्रैक्शन होता है और आप अच्छी तरह नहीं बाथरूम जा सकते, इससे आपकी constipation बढ़ेगी, ठीक है, ये नहीं करें। अगर इन सब चीज़ों से भी आप ठीक नहीं रह पाते हैं तो हमारे पास बहुत सारी दवाइयाँ हैं। कुछ दवाइयों से लैट्रिन ढीला पड़ता है, कुछ दवाइयों से जो कमज़ोर आते हैं वो आगे बढ़ने लगती है, जिससे आपका लैट्रिन ठीक से हो। तो इन सब के लिए आपको मिलने की ज़रूरत है डॉक्टर से, ताकि वो समझ पाए कि असल में प्रॉब्लम क्या है, उस हिसाब से दवाई दें। सिर्फ चूरन या ये नहीं लें अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम है।
लास्ट बात जो मैं बताना चाहूँगा, आजकल कब्ज़ बच्चों में भी होने लग गया है। तो कब्ज़ जो बच्चों में होता है उसके कारण थोड़े अलग होते हैं और उसके लिए टेस्ट की ज़रूरत होती है। बट अगर हल्का फुल्का कब्ज़ है तो एक घर में जो मैं बताऊंगा वो चीज़ें पानी और fiber वाली बात जैसे बड़ों में है वैसे ही बच्चों में है। बट एक चीज़ है, उनको थोड़े दिन तक उनका दूध और दही बंद कर दें। कई बार इससे कब्ज़ जो थोड़े दिन का इन्फेक्शन या किसी चीज़ से आया होता है वो ठीक हो जाता है। बस इतनी सी बात मैं आपको बताना चाहता था। शुक्रिया।